ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो कुंभ यानी कि Aquarius के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये वीडियो है शनि महाराज के वक्री प्रभाव के बारे में। शनि सैटर्न जो सभी के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, लेकिन आपके लिए तो उनकी महत्वता कई गुना बढ़ जाती है क्योंकि खुद आपके लग्न के स्वामी हैं। तो शनि महाराज यानी कि सैटर्न 30 जून 2024 को वक्री हो रहे हैं, यानी कि वो उनकी जो चाल है वो वक्र हो जाएगी, उल्टी हो जाएगी, टेढ़ी हो जाएगी। आ, कोई भी ग्रह जब वक्री होता है तो बहुत स्ट्रांग होता है। सबसे पहले तो एक डरने की बात नहीं है कि शनि वक्री हो रहे हैं, आ, इतना इसको एग्जैजरेट करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि शनि महाराज हर साल में एक बार वक्री होते हैं। एक नेचुरल और रेगुलर फिनोमिना है, क्योंकि कोई भी ग्रह जब सूर्य से एक पर्टिकुलर डिग्री पे आता है या सूर्य एक पर्टिकुलर ग्रह से किसी डिग्री पे आते हैं, यहाँ पे हम क्योंकि शनि की बात करें तो सूर्य तेज चलते हैं, तो एक पर्टिकुलर डिग्री पर जब सूर्य आते हैं तो वो शनि वक्री हो जाते हैं। तो 30 जून को वक्री होंगे और 15 नवंबर तक वक्री रहेंगे। कोई भी ग्रह जब वक्री होता है तो बहुत स्ट्रांग हो जाता है, उसकी रिजल्ट गिविंग जो कैपेसिटी है बहुत बढ़ जाती है। और शनि महाराज जब स्ट्रांग होते हैं यानी कि वक्री होते हैं तो वो आपको आत्ममंथन का समय देते हैं। शनि काल के कारक हैं, समय के कारक हैं, काल निर्धारक हैं, न्यायाधीश हैं, तो और टीचर हैं, सबसे बड़े टीचर हैं, लेकिन थोड़ा सिखाने का तरीका उनका आ, बहुत कष्टकारी सा कुछ लोगों को लग सकता है, जो उनके भले के लिए ही होता है, हमारे भले के लिए ही होता है। आ, तो यहाँ पर शनि जब वक्री होंगे तो आपको कुछ सिखाएंगे, आत्ममंथन का समय देंगे, एक ठहराव जीवन में लेके आएंगे जो जीवन के सेल्फ एनालिसिस के लिए बहुत महत्वपूर्ण होगा कि क्या करना है, क्या कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, पास्ट में क्या गलतियां की थी उसको अभी कैसे सुधारें और उससे अपने फ्यूचर को कैसे संवारें। ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं शनि महाराज आपको बताने की का प्रयास करेंगे। ग्रह वक्री होता है तो उसको चेष्ट बल मिलता है, यानी कि उसके बढ़ने की चेष्टा, उसका कुछ करने की जो चेष्टा की शक्ति है, चेष्ट शक्ति है, वो बढ़ जाती है। इसलिए वक्री ग्रह को चेष्ट बलि कहा जाता है कि वो उसके व्यक्ति, उस ग्रह के अंदर एक आगे बढ़ने की क्षमता, एक बदलाव की क्षमता बहुत ज़्यादा होती है। तो यहाँ पर हम इन्हीं सब चीज़ों पर चर्चा करेंगे कि शनि जो आपके लग्नेश भी हैं वो किन किन भावों पर आपके प्रभाव डाल रहे हैं, क्या क्या चीज़ें बदलने का मौका देंगे, किन किन चीज़ों में सेल्फ एनालिसिस का मौका देंगे। और ये भी नहीं भूलना चाहिए कि शनि बहुत लंबे अरसे के बाद अब अपनी खुद की राशि में आएंगे। बोले कि अभी तो अगले मार्च तक हैं, 2025 के मार्च तक शनि है कुंभ में, लेकिन आखिरी बार इस राशि में वक्री होंगे और उसके बाद वो अपनी खुद की राशि में करीबन 26-27 साल बाद आएंगे, जब मकर में आएंगे। तो ये एक लास्ट इंपॉर्टेंट फेज है जब शनि अपनी राशि में है।
और आपके लिए उसकी महत्वता और बढ़ जाती है क्योंकि आपके लग्नेश हैं। यदि आपकी लग्न राशि या चंद्र राशि कुंभ है, दोनों ही गाइडेंस के लिए इस राशिफल को देख सकते हैं। व्यक्तिगत तौर पे मैं हमेशा से कहता हूँ कहता आया हूँ कि लग्न राशि से सटीकता ज़्यादा बैठती है। आ, कुछ विशेष उपाय आपको वीडियो के अंत में अवश्य बताऊंगा। शुरू करते हैं, बात करते हैं। आ, इस वीडियो को ऑर्गेनाइज करने के लिए मैंने इसको कुछ पार्ट्स में विभाजित कर दिया है। आ, सबसे पहला पॉइंट रहेगा कि शनि महाराज का आपका बारहवें घर के स्वामी होने के नाते आ, क्या प्रभाव रहेगा जब वो वक्री होंगे, उनका लग्नेश होने के नाते और लग्न में बैठने के नाते क्या प्रभाव रहेगा, उनकी तीसरी दृष्टि आपके तीसरे घर पर, उनकी सातवीं दृष्टि आपके सातवें घर पर और उनकी दसवीं दृष्टि आपके दसवें घर पर कि क्या प्रभाव डाल सकती हैं। पहले केंद्र बिंदु से स्टार्ट करते हैं। शनि आपके बारहवें घर के स्वामी हैं और अब वक्री हो गए। देखिए, जैसे मैंने कहा, ये मूल त्रिकोण राशि में वक्री हुए हैं, अपनी खुद की राशि में वक्री हुए हैं और इसके बाद खुद की राशि में वक्री वो नहीं होंगे बहुत लंबे टाइम तक, और बारहवें घर के स्वामी हैं। एक प्रकार से आपको लगेगा कि जीवन का एक सर्कल, जीवन का एक चक्र अंत हो रहा है और एक नया चक्र स्टार्ट हो रहा है। आप इस टाइम ना, इस टाइम एक ट्रांजिशन फेज में हैं जहाँ पे कुछ ऐसी चीज़ें अंत भी हो रही हैं जो आप चाहते थे, लेकिन कुछ ऐसी भी चीज़ें अंत हो रही है जो आप नहीं चाहते थे, कुछ ऐसी चीज़ें शुरू हो रही हैं जो आप चाहते थे और कुछ ऐसी चीज़ें शुरू हो रही हैं जो आप नहीं चाहते थे। एक ट्रांजिशन फेज है जिसमें थोड़ा सा फोर्स भी है और कुछ ऐसी चीज़ें भी हैं जो आप खुद चाहते थे कि आपके हिसाब से हो, लेकिन एक जीवन का चक्र आपको ख़त्म होता हुआ दिखेगा और वो हर स्टेज के लिए अलग होगा। अगर आप बहुत यंग हैं तो कहीं ना कहीं करियर के एक ट्रांजिशन फेज में होंगे, थोड़े से और हैं तो कहीं ना कहीं अपने परिवार के एक ट्रांजिशन फेज में आगे होंगे। एक रास्ता ख़त्म हो रहा होगा, एक रास्ता शुरू हो रहा होगा। और बारहवें घर का स्वामित्व है तो आध्यात्मिक भी एक नया रास्ता आपके लिए खुलेगा। तो ये बारहवें घर का स्वामित्व कुछ अंत भी दिखाता है और एक नई चीज़ की शुरुआत भी दिखाता है, और ये सबके व्यक्तिगत जीवन में अलग अलग प्रभाव कुछ दिखाएगा, लेकिन एक नई जीवन यात्रा आपकी शुरू हो रही होगी। और जैसा मैंने कहा, ये ट्रांजिशन फेज होगा और ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। शनि अपनी राशि में है, अपने लग्न में बैठे हुए हैं और बारहवें घर के स्वामी हैं, यानी कि आपको एक नई शुरुआत करने का मौका देंगे। बारहवें घर के स्वामी है, बारहवां भाव सेहत के लिए अच्छा नहीं होता, लेकिन हॉस्पिटल्स का होता है, मेडिकेशंस का होता है, डॉक्टर्स के ट्रीटमेंट का होता है। तो अगर आपको कुछ प्रॉब्लम चल रही थी, हेल्थ इशू आ रहा था और वो सॉल्व नहीं हो रहा था, तो यहाँ पर उस पर थोड़ा सा कार्य करेंगे, डायग्नोज करने की कोशिश करवाएंगे। मे बी अगर एक डॉक्टर्स नहीं उस पर कुछ आ, होता है कभी कभी कि आ, एक डॉक्टर नहीं उसको डायग्नोज कर पा रहे, या फिर आ, दवाई नहीं, कभी कहते हैं दवाई सूट नहीं कर रही एक डॉक्टर की या किसी एक व्यक्ति की, तो कभी कभी चेंज कर लेना चाहिए। तो यहाँ पर अपनी मेडिकेशन चेंज करके, आ, कोई अपना इलाज चेंज करके आपको कोई अगर प्रॉब्लम आ रही थी, हेल्थ इशू आ रहा था, कोई डिजीज़ तंग कर रही थी, तो उससे निकलने का आपको एक अवसर प्राप्त होता है, हो सकता है। इन शॉर्ट आपको अपनी सेहत पर काम करने का अवसर प्राप्त होगा और अच्छे रिजल्ट प्राप्त होंगे।
बारहवें घर के स्वामी हैं और अब वक्री हो गए, यानी कि आपको अपने खर्चों को भी कंट्रोल करने का मौका मिलेगा। अगर आपके खर्चे ज़्यादा बढ़ रहे थे तो ये वो मौका है जब आपको अपने खर्चों पर एक नियंत्रण पाने का मौका मिलेगा, और खर्चे कंट्रोल होते हैं तो अवश्य आपका प्रॉफिट बढ़ता है, आपका पैसा बढ़ता है। तो खर्चों पर नियंत्रण का भी आपको अवसर मिलेगा। अ, अगला पॉइंट है कि जो बहुत लंबे समय से विदेश जाने का प्रयास कर रहे थे, ये मैं उनके लिए नहीं कहूँगा कि जो अभी ट्राई कर रहे थे, क्योंकि उनके लिए तो ऑलरेडी योग बना हुआ है। बारहवें घर के स्वामी लग्न में है, तो अगर पिछले कुछ एक डेढ़ साल में किसी की दशा अंतर्दशा आई होगी तो उनको विदेश जाने का मौका मिल गया होगा। लेकिन कई बार होता है कि कुंडली में ऐसे योग हैं कि विदेश जाने में बाधाएं देते हैं। तो वैसे लोग जो बहुत टाइम से विदेश जाना चाह रहे थे, वो घूमने हो, काम करने हो, बिजनेस के लिए हो, और उनको मौका नहीं मिल रहा था क्योंकि बारहवें घर के स्वामी हैं और लग्न में बैठे हैं और अभी वक्री हो रहे हैं, तो जिनका बहुत लंबे टाइम से सपना था कि विदेश जा पाएँ, उनको यहाँ पर कोई ना कोई बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी प्राप्त हो सकती है विदेश जाने के लिए। कई लोगों का सपना होता है कि एटलीस्ट एक बार विदेश में चले जाएं, तो उनके लिए यहाँ पे अच्छा मौका बन रहा है। अगला पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे हिसाब से, आ, इसको समझना पड़ेगा, क्योंकि शनि यहाँ पर जब वक्री हो रहे हैं ना तो आपको भय मुक्त करेंगे। बारहवें घर के स्वामी है, भय मुक्त करेंगे। अब भय मुक्त किस प्रकार से? डिटैचमेंट से। हमें भय किस चीज़ का होता है अधिकतम? हमारी अटैचमेंट्स का ही होता है। हमारे हमारे पति या पत्नी क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे, किसी और के साथ तो नहीं इन्वॉल्व हो जाएगा, हमारे बच्चे कैसे हैं, क्या कर रहे हैं, बच्चे नहीं तो बच्चों के बच्चे, समाज क्या सोचता है, पैसा कितना है, ये सब अटैचमेंट्स हैं। और जितने ही अटैचमेंट बढ़ते हैं हमारा डर बढ़ता है। आपने किसी साधु को, जो असली साधु है, कभी देखा है कि वो दुखी है? वो दुखी नहीं है क्योंकि उनको अटैचमेंट ही नहीं है। किसी, अब हम अघोरी बोलते हैं, अघोरी जो असली अघोरी होते हैं उनको तो किसी चीज़ से कुछ लेना देना ही नहीं होता। घोर का मतलब ही होता है जो तमस से परे हो गए, जो अंधकार से, घोर से परे हो गए। लेकिन हम सब लोग जो भौतिकता में घिरे हुए हैं, फंसे हुए हैं, हमारा अटैचमेंट ही इतना होता है, वो मेरे बारे में क्या सोचता है, कहीं मेरा मेरे बारे में कोई बुरा ना सोचना शुरू कर दे, कहीं मेरी इमेज ना ख़राब हो जाए, कहीं मेरे पास आ, कुछ किसी चीज़ की कमी ना हो जाए। तो ये अटैचमेंट्स हैं जो हमें दुखी करते हैं या फिर हमारे जीवन में दुख का एक कारण बनते हैं। लेकिन यहाँ पर जब शनि वक्री हो रहे हैं, बारहवें घर का स्वामित्व ले रहे हैं, तो आप डिटैचमेंट की तरफ जाना शुरू कर देंगे। कई लोगों का वो ऑलरेडी स्टार्ट हो भी चुका होगा। यहाँ पर वो अंतिम चरण है जब आप बहुत लोगों से, बहुत चीज़ों से दूर होना शुरू कर देंगे और विद that detachment आप अपने जीवन में बहुत खुशियाँ पाएंगे। मेरे हिसाब से डिटैचमेंट ही असली खुशियों का एक कारक होता है। अगला पॉइंट है कि अगर आपकी कोई लीगल प्रॉब्लम चल रही थी तो उसको निपटाने का, उसको सुलझाने का, म्यूचुअल कॉम्प्रोमाइज़ का यहाँ पे अवसर बन रहा है, क्योंकि बारहवां घर भी एक आ, कारक भाव होता है लीगल कॉम्प्रोमाइजेस का, लीगल चीज़ों का। तो कोई लीगल प्रॉब्लम चल रही थी उसको सॉल्व करने के लिए बहुत अच्छा समय है।
और अगला पॉइंट भी मेरे हिसाब से सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बारहवां भाव भी एक भाव होता है जो मानसिक संतुलन दिखाता है। तभी यहाँ पे जब मैं कहता हूँ ना चंद्रमा यहाँ पे साप्ताहिक राशिफल में कि बारहवें घर के चंद्रमा मानसिक संतुलन बिगाड़ते हैं, तो यहाँ पर आपका बारहवां भाव स्ट्रांग हो रहा है, तो आपको अपनी मानसिक संतुलन, मानसिक दृढ़ता, मानसिक संकल्प शक्ति पर काम करने का अवसर मिलेगा। और जो व्यक्ति मानसिक रूप से ज़्यादा संकल्पित होता है, ज़्यादा दृढ़ होता है, वो अपनी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करता है। तो इस मानसिक संकल्प शक्ति के द्वारा, मानसिक दृढ़ता के द्वारा आप अपनी कई प्रॉब्लम भी सॉल्व कर पाएंगे। चलते हैं अगले केंद्र बिंदु की तरफ, जो कि है शनि महाराज का आपके लग्न स्वामी, लग्न का स्वामी होना और उस नाते वक्री होना और लग्न में ही बैठना। ये तो मैं कई बार बता ही चुका हूँ, शनि लग्न में है, राजयोग बना रहे हैं, पंच महापुरुष योग बना रहे हैं, वो ठीक है, वो बचा, बताने का औचित्य नहीं है इस बार। शनि वक्री है और जैसा मैंने इंट्रोडक्शन में कहा था, अपनी मूल त्रिकोण राशि में अब बहुत लंबे टाइम बाद जाके वक्री होंगे और ये करीबन तीस साल, अट्ठाईस तीस साल बाद होगा जब वो पुनः यहाँ पे आएंगे, अपनी मूल त्रिकोण राशि में फिर वक्री होंगे। तो यानी कि आपके लिए इसकी महत्वता बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो शनि का लग्नेश होने के नाते लग्न में वक्री होना, मूल त्रिकोण राशि में वक्री होना बताता है कि टाइम है अपने पूरे जीवन के बारे में दोबारा सोचने का, अपनी इच्छाओं के बारे में सोचने का, कितनी पूरी हो गई हैं, कितनी पूरी करनी है, करनी है तो कैसे करनी है, कौन सी इच्छाओं को छोड़ना है, अपने एम्स के बारे में सोचने का, अपने ऑब्जेक्टिव्स के बारे में कि आपको क्या करना है, क्या किस किस औचित्य से आप जी रहे हैं, किस औचित्य के लिए काम कर रहे हैं, अपने एम्स एंड ऑब्जेक्टिव उसके बारे में सोचना है आपको, अपने एम्बिशंस के बारे में रीथिंक करना है। टाइम टू टाइम हमें अपने जीवन को, को रीथिंक करना चाहिए। हम ये सोच के चलते हैं कि हमें यहाँ से यहाँ पहुँचना चाहिए इतने टाइम में, लेकिन यूजुअली हम नहीं पहुँच पाते, कहीं यहीं रुक रुक कर रह जाते हैं इतने ही पॉइंट में। तो वहाँ पे री एनालिसिस का मौका एक हमें अपने आप को खुद देना चाहिए और यहाँ तो शनि महाराज खुद ही आपको मौका दे रहे हैं। आपके कौन से एम्बिशंस हैं जो पूरे नहीं हुए, कौन से एम्बिशंस हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, कौन से एम्स एंड ऑब्जेक्टिव हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, उन पर काम कीजिए और अपने जीवन को उसके अनुसार थोड़ा सा मोल्ड कीजिए। अपने कंटेंटमेंट पर काम कीजिए। आपको क्या चाहिए, आपको क्या चीज़ खुश करती है, क्या कंटेंट करती है, उस चीज़ पर काम करने का मौका है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि मैं कुंभ वालों के लिए बार बार कहता हूँ, अपने आप को महत्वता दीजिए, यानी कि अपने आप को प्रायोरिटी मानिए, सेल्फ को प्रायोरिटी मानिए। कुंभ वाले यूजुअली जातक जो होते हैं वो दूसरे के दूसरों के बारे में करते रह जाते हैं, वो अपने बच्चे हो, अपने भाई बहन हो, अपने दोस्त हो, और भावुकता होती है इनके अंदर, दर्शाए ना लेकिन भावुकता होती है, क्योंकि जो कुंभ है वो अपने आप में एक जल तत्व की राशि है, आधा जल तत्व है। आप देखिए अगर कुंभ राशि का सिंबल जो है उसमें घड़ा होता है, जो जल तत्व दिखाता है, और जल जहाँ पे आ गया वहाँ पे इमोशंस आ गए। लेकिन यहाँ पर आपको अपने आप को प्रायोरिटी बनाना पड़ेगा, तभी आपका जीवन आगे बढ़ पाएगा। अगला पॉइंट है, यहाँ पर अपनी मेंटल और फिजिकल सेहत पर बहुत काम करने का आपको अवसर मिलेगा। कोई फिजिकल प्रॉब्लम है उस पर काम कीजिए, जिम ज्वाइन कीजिए, योग ज्वाइन कीजिए, कोई मेडिटेशन कीजिए, तो इससे अपनी मेंटल और फिजिकल स्ट्रेंथ को स्ट्रॉन्ग करने का आपको अवसर प्राप्त होगा। अगला केंद्र बिंदु लग्न पद प्राप्ति दिखाता है, और लग्न के स्वामी इतने स्ट्रांग हैं कि ऑब्वियसली पंचमहापुरुष योग आदि बना रहे हैं, लेकिन वक्री होना उनकी स्ट्रेंथ को कई गुना बढ़ा देता है। तो यहाँ पर लग्न के स्वामी का यहाँ पर बैठना यानी कि आपको अपने जीवन में पद प्राप्ति का अवसर प्राप्त होगा, और ऑब्वियसली जब पद प्राप्ति होती है तो व्यक्ति को अच्छा ही लगता है। अगला पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे हिसाब से। जैसा मैंने दो तीन बार बोल दिया है कि कुंभ में है, बहुत टाइम बाद आएंगे वापस। अब लग्न के स्वामी का देखिए, शनि अधिकतम व्यक्ति जिसका लग्न मकर या कुंभ है, अधिकतम उनके लिए दो बार ही यूजुअली आ पाते हैं उनके लग्न में, पूरे उनके जीवन में। अगर समय जब जन्म का हुआ तब उसी टाइम अगर लग्न में हो तो होता है कि तीसरी बार उनको मिल जाता है। तो ये ऑब्वियसली बहुत इंपॉर्टेंट टाइम है कुंभ वालों के लिए। तो यहाँ पर आपको कुछ ऐसा प्लानिंग करने का मौका मिल सकता है जो ना केवल अभी के लिए बल्कि आने वाले पंद्रह बीस सालों के लिए आपके जीवन की एक नींव तय कर सकते हैं। फाइनेंशियल जीवन में हो, प्रोफेशनल में हो, पर्सनल में हो, यहाँ पे आपको इस पाँच महीने के कालखंड में कुछ ऐसा करने का अवसर मिलेगा जो एक बहुत लंबे अरसे तक, कुछ ऐसा प्लानिंग करने का मौका मिलेगा जो एक बहुत लंबे अरसे तक आपके जीवन में कुछ ना कुछ स्थिरता देकर जाएगा, कुछ ना कुछ प्राप्ति करवा कर जाएगा। तो प्लानिंग के लिए ये पूरे पाँच महीने का कालखंड बहुत अच्छा है। किस प्रकार से आप, वो डिपेंड करता है आपके स्टेज पे है लाइफ के लिए, सबके लिए अलग अलग होगा, लेकिन आने वाले पंद्रह बीस सालों की जो नींव है वो यकीन मानिए इस पाँच महीने में ही आप रखेंगे। अगला जो केंद्र बिंदु है वो है त्याग। किस चीज़ का त्याग? यहाँ पे आपको बुरी आदतों और बुरे लोगों, यानी कि अपनी एडिक्शंस का और अपनी गंदी संगत का, गंदे लोगों की संगत का, जो आपके साथ हमेशा होते हैं लेकिन आपका बुरा चाहते हैं। कई लोग होंगे आपके साथ, मैं हमेशा बता दूं, कुंभ वाले इनको अपने दोस्तों से धोखा मिला होता है। अधिकतम कुंभ वाले सौ में से नब्बे कुंभ वालों को अपने दोस्तों से धोखा मिला होगा। और यहाँ पे आपको उन्हीं लोगों को जो आपके हमेशा आपके विरुद्ध होते हैं लेकिन आपके सामने बहुत अच्छा बनते हैं, इन लोगों को पहचानना है और इनको अपने आपसे दूर करना है। और अगर आपके ऊपर कोई एडिक्शन हावी थी तो अपनी एडिक्शन से भी बाहर निकलने के लिए शनि महाराज आपको बहुत मदद करेंगे। और अगला जो केंद्र बिंदु है वो है राज्य से लाभ। आ, राज्य आज के टाइम में अगर हम बोलें तो सरकार हो सकती है। अगर आप प्राइवेट जॉब में करते हैं तो आपके बॉसेस, आपकी कंपनी राज्य हो गई आपके लिए। तो आपको अपनी कंपनी से अगर प्राइवेट जॉब में है तो वहाँ से कुछ लाभ मिलेगा, सरकारी जॉब में है तो सरकार से आपको कुछ लाभ मिलेगा, कुछ सरकारी कार्य अटक रहे थे वहाँ से आपको लाभ मिलेगा। और इसके साथ ही अगर कुछ आप करना चाह रहे थे जिसमें आपको सरकारी मदद चाहिए थी, अगर आपका बिजनेस भी कुछ ऐसा जिसमें आपको सरकारी मदद चाहिए थी, तो वहाँ पे भी आपको कुछ ना कुछ अच्छा करने का मौका मिल सकता है। अगले केंद्र बिंदु की तरफ जो कि है शनि महाराज का आपके लग्न में बैठकर आपके तीसरे भाव को देखना अपनी तीसरी दृष्टि से। सबसे पहला तीसरी दृष्टि शनि की और तीसरा भाव के सदैव चेंज की तरफ लेके जाता है। तो तीसरे भाव पर प्रभाव यानी कि जीवन में नए एडवेंचर स्टार्ट होंगे, नए आपको मौके मिलेंगे, आपकी जो रिस्क टेकिंग एबिलिटी है वो भी थोड़ी सी बढ़ेगी और कुछ रिस्क लेके आप अपने जीवन में आगे बढ़ सकते हैं। प्लानिंग और इम्प्लीमेंटेशन, प्लानिंग एक अलग चीज़ है। मैंने अभी थोड़ी देर पहले कहा कि 15-20 सालों की प्लानिंग करने का मौका मिलेगा, लेकिन यहाँ पर क्योंकि साथ ही साथ तीसरा भाव भी इम्पैक्टेड है, यानी कि आपको प्लानिंग के साथ साथ इम्प्लीमेंटेशन करने का भी अवसर तुरंत मिल जाएगा। और ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि आप प्लानिंग कर रहे हैं और इम्प्लीमेंट भी हो रहा है, तभी सक्सेस मिलती है। और उत्साह, एक अलग ही उत्साह आपके अंदर आ जाएगा आगे बढ़ने का, और आप देखेंगे आपकी जो प्रॉब्लम सॉल्विंग कैपेसिटी है वो कई गुना बढ़ जाएगी और ऐसा ही व्यक्ति सक्सेस प्राप्त करता है। अगर आपका अपने भाई बहनों से कुछ संबंध बिगड़ गया था, छोटे भाई बहन बड़े भाई बहन जो भी हैं, अगर आप चीज़ों को ठीक करने के इच्छुक हैं तो यहाँ पर आपको मौके मिल सकते हैं कि हाँ, जो संबंध बिगड़ गए थे, इवन दोस्तों के साथ अगर संबंध बिगड़ गए थे तो उनको ठीक करने का आपको अवसर प्राप्त होगा। अगला पॉइंट है कि तीसरा भाव अधूरे काम को पूरे करने का मौका देता है, और यहाँ पे शनि का वक्र प्रभाव आपके अरसों से और बरसों से जो अटके हुए कार्य थे, छोटे छोटे बड़े बड़े, वो सारे यहाँ पर शनि महाराज आपको पूर्ण करने का एक अवसर प्रदान करेंगे। और जब ऐसा होता है तो व्यक्ति अवश्य सफलता की ओर अग्रसर होता है। जो तीसरा भाव है वो बार चौथे भाव से बारहवां है। अगर बहुत लंबे टाइम से आपकी कोई प्रॉपर्टी फंसी हुई थी तो उसका अंत करने का मौका मिलेगा, यानी कि आपको अपनी प्रॉपर्टी को बेचने का मौका मिलेगा। ये हो सकता है कि आपको प्रॉपर्टी बहुत अच्छे रेट पे ना बिके आपकी। फॉर एग्जाम्पल, आपने 40 लाख की प्रॉपर्टी ली थी, आपको लग रहा था कि बेचूंगा तो मैं 80 लाख का, लेकिन कभी-कभी होता है प्राइस नहीं राइज करते तो 80 के शायद आपको 60 में ही बेचना पड़ जाए या 70 में बेचना पड़ जाए, अगर आपको पैसा चाहिए था। लेकिन अगर आपकी लॉन्ग टर्म फंसी हुई कोई प्रॉपर्टी थी, आप उसको बेचना चाहते थे, तो कॉम्प्रोमाइज़ के साथ आप उस प्रॉपर्टी को यहाँ पर बेच सकते हैं। अगला पॉइंट है कि यहाँ पे अपनी फिजिकल स्ट्रेंथ बढ़ाने का मौका मिलेगा। तीसरा भाव फिजिकल स्ट्रेंथ दिखाता है, तो शनि लग्नेश है, तीसरे भाव को देख रहे हैं, तो अपने आप को और फिजिकली एक्टिव और फिजिकली स्ट्रांग बनाने का आपको मौका मिलेगा।
नवम भाव सप्तम सॉरी तीसरा भाव जो होता है वो सप्तम से नवम भी है। ये कहीं ना कहीं दिखाता है कि बिजनेस में अगर कुछ बाधाएं आ रही तो कैसे सॉल्व हो सकती है। और यहाँ पर एक चीज़ दर्शा रहा है कि शनि सप्तम को भी देख रहे हैं, उस पर हम आएंगे। अगर आपके बिजनेस में कोई मैन पावर की प्रॉब्लम आई थी कि आपको अच्छे एम्प्लॉयज़ नहीं मिल रहे थे, मैन पावर नहीं मिल रही थी, तो प्रॉब्लम पर काम करने का और उससे कुछ अच्छा प्राप्त करने का, यानी कि मैन पावर की प्रॉब्लम को सॉल्व करने का मौका आपको मिलेगा। और अगला पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है कि तीसरा भाव स्किल्स का होता है, तो अपने स्किल्स को बढ़ाकर उसका लाभ उठाने का मौका भी आपको यहीं पर, यानी कि शनि महाराज के वक्री होने पर मिलेगा। तो बहुत विशेष प्रभाव मिल रहे हैं, इनका लाभ उठाइएगा। चलते हैं अगले केंद्र बिंदु की तरफ, जो कि है शनि महाराज का आपके सप्तम भाव को देखना। सबसे पहले जो दो भाव होते हैं ना, अगर इनमें कनेक्शन कुछ अच्छा होता है तो जीवन में एक बैलेंस आता है। इसलिए हम हमेशा कहते हैं कि अगर लग्न में कोई पॉजिटिव ग्रह है या लग्न का स्वामी ही बैठ जाता है तो व्यक्ति सक्सेस प्राप्त करता है, क्योंकि उसके जीवन में कई चीज़ें बैलेंस हो जाती हैं, कई चीज़ों के उसको मौके मिलते हैं। अब यहाँ पे शनि अपनी मूल त्रिकोण राशि में वक्री हो रहे हैं, तो जीवन में एक एक बैलेंस लाने का आपको मौका मिलेगा। ये रिपेयर का मौका है। चीज़ें ख़राब हो जाती हैं, टीवी ख़राब हो गया, रेफ्रिजरेटर ख़राब हो गया, तो उनको रिपेयर करना पड़ता है। वैसे ही जीवन में भी कई बार हम चले जाते हैं चले जाते हैं, काम करे जाते हैं करे जाते हैं, या तो मानसिक रूप पे ख़राब हो जाते हैं या शारीरिक रूप से। तो उन सारी ही चीज़ों को ठीक करने का, यानी कि रिपेयर करने का एक मौका आपको शनि महाराज देंगे। जैसा मैंने कहा, ठहराव लाएंगे, वो ठहराव अपनी चीज़ों को सुधारने के लिए ही है। अगला पॉइंट है कि आपको अपने डिज़ायर्स, अपनी इच्छाओं को जानने का मौका मिलेगा कि आपको क्या चाहिए। और सप्तम भाव डिज़ायर्स का भी एक स्थान होता है, तो आपको उनको पूर्ण करने का मौका मिलेगा। सप्तम भाव प्रमोशन के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अब यहाँ पर उनके लिए बहुत सुनहरा मौका मिलेगा जिनकी प्रमोशन बहुत सालों से डिले हो रही थी। हर बार आपको लगता था कि इस बार प्रमोशन होगी, आपके बॉस ने भी बोल दिया कि भाई इस बार तो आपका ही नाम आना है और कोई है ही नहीं, लेकिन काम अटक जाता था। अब यहाँ पर शनि क्योंकि वक्री हो रहे हैं मूल त्रिकोण राशि में और सप्तम भाव को देख रहे हो और दसवें को भी देख रहे हो, उस पर हम आएंगे। तो यहाँ पर आपको अगर बहुत लंबे अरसे से आपकी प्रमोशन अटकी हुई थी तो उस प्रमोशन को प्राप्त करने का एक अवसर मिलेगा। और सप्तम भाव मैरिड लाइफ का है, मैं कई बार बता चुका हूँ कि शनि का प्रभाव वैसे तो मैरिड लाइफ पे अच्छा नहीं होता, लेकिन वक्री है, तो यहाँ पर आपको अपनी मैरिड लाइफ पर थोड़ा बहुत काम करने का अवसर मिल सकता है। काम या फिर चीज़ें ठीक तभी होंगी जब इनिशिएट भी आप करेंगे और थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ भी आप करेंगे। अगर आपको यहाँ पे लगता है कि सामने वाले साइड से चीज़ें ठीक होना शुरू होंगी, उसके चांसेस कम है। यहाँ पर आपको ही चीज़ों को ठीक करने का प्रयत्न करना पड़ेगा, थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। चलते हैं आखिरी केंद्र बिंदु की तरफ, जो कि है शनि महाराज की दसवीं दृष्टि आपके दसवें स्थान पर। शनि लग्नेश है लेकिन बारहवें घर के भी स्वामी हैं। तो यहाँ पे करियर में दो तीन चीज़ें दिख रही हैं। एक, अगर आप बहुत लंबे अरसे से जॉब चेंज का प्रयत्न कर रहे थे, वो मौका आपको मिलेगा।
दो साल तीन साल हो गए आपको जॉब ही कोई अच्छी नहीं मिल रही। दूसरा, अगर आप बहुत लाइन टाइम से जॉब के लिए पर्टिकुलरली, मैंने विदेश का तो बता दिया है ऑलरेडी, लेकिन अब यहाँ पे क्योंकि दसवें भाव पर भी संबंध है, पर्टिकुलरली अगर बहुत लंबे टाइम से विदेश की जॉब ढूंढ रहे थे और वो आपको मौका नहीं मिल रहा था, तो यहाँ पर इस कालखंड में पूरा अवसर है कि आपको विदेश में जाने का अपनी जॉब के लिए, करियर के लिए मौका मिल सकता है। और बारहवां भाव अंत भी दिखाता है, उसके स्वामी वक्री होकर दसवें घर को देख रहे हैं। अगर आप अपनी जॉब प्रोफाइल में कुछ चेंज लाना चाहते थे, आप चाहते थे कि आपकी स्ट्रीम बदले, आपका प्रोफाइल बदले, तो वहाँ पर भी आपको कुछ ना कुछ अच्छा देखने को मिल सकता है। दूसरा, शनि लग्नेश है, बहुत स्ट्रांग पंच महापुरुष योग बनाकर बैठे थे और अब वक्री भी हो गए। आपकी जो कर्मठता है, आपकी जो निष्ठा है किसी भी कार्य को करने की, वो बहुत स्ट्रांग हो जाएगी, आपकी विल पावर बहुत स्ट्रांग हो जाएगी और इन दोनों चीज़ों के चलते ही आप जीवन में सक्सेस तो प्राप्त करेंगे ही, आप अपने जीवन के कई कई अधूरे कार्य इस पूरे कालखंड में पूरे करेंगे। आप खुद देखेंगे बहुत ऐसे कार्य जो आप बहुत सालों से चाहते थे ये हो जाए वो हो जाए, कहीं कहीं अटक जाते थे, फिर आप भूल जाते थे, वो सारे कार्य आपको यहाँ पर पूर्ण करने का एक अवसर मिलेगा। ऑल इन ऑल शनि महाराज आपके लग्न में बैठकर, क्योंकि सप्तम को भी देखेंगे और दसवें को भी देखेंगे, आपके जीवन को कर्मठता से पूर्ण, आपके जीवन को निष्ठा से पूर्ण, विल पावर से पूर्ण, हार्डवर्क से पूर्ण कर देंगे और इन सब के बदले आपको बहुत सारा सक्सेस देंगे। उपाय की तरफ चलते हैं। आ, ये उपाय आपको दो शनिवार करना है लगातार, यानी कि एक शनिवार के बाद एक शनिवार। अगर इनकेस नहीं हो पाता तो अगले शनिवार को कंटिन्यू कर सकते हैं। पहला उपाय, महादेव के मंदिर जाकर पंचामृत से महादेव का अभिषेक करना है। चार सरसों के तेल के दिए जलाने हैं। ओम नमः शिवाय का एक सौ आठ बार जाप करना है और ओम रुद्राय नमः का भी एक सौ आठ बार जाप करना है। बजरंग बली को एक नारियल और बेसन के हलवे का भोग लगाना है। बजरंग बाण का तीन बार पाठ करना है और आपको शनि मंदिर में तिल का तेल और सरसों का तेल दान करना है। जो लोग विदेश में रहते हैं, अगर आपका कोई रिलेटिव इंडिया में है तो उनके हाथों से ये दान करवा सकते हैं और उनके द्वारा भी ये उपाय को कर सकते हैं, क्योंकि ये उपाय की कोई महत्वता है इसलिए मैं बताता हूँ। वहाँ पे जितना यथासंभव आपसे होता है उतना करिए, अदरवाइज अगर कोई आपका जानने वाला व्यक्ति है तो उनके थ्रू यहाँ पर करवा सकते हैं या एटलीस्ट वो दान पुण्य का कार्य कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ कि वीडियो आपके काम आएगी। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।